नमस्कार स्फोर्स एक्स्प्रेस में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपकी सातंक क्याता और आईए अब खबर देखते विस्तार से कारी वहाग कप्तान की रोम पॉलाट की तूफानी पारीस ने मुंबई ने लोकेश राहूल के शतक पर पाने वेरते हुए इंडियन T20 लीग में बुद्वार को वानखेडे स्टेडिया में पंजाब को रोमांचिक मुकाबले में तीन विकेट सहरा कर जीत की है ट्रिक बनाई इंडियन क्रिकेट टीम के पूर्वकप्ता माइकल वान ने भारत में अपनी यात्रा की दोरान देश की सड़कों को लेका ट्वीट किया जिसके बाद सोचल मीडिया पर प्रशन सको नितीकी प्रतिक्रिया व्यक्त की है वोन ने ट्वेट किया कि मुझे भारत में यात्रा करना बहुत पसंद है इस सुभा अभी तक हमने सड़कों के बीच में हाती, गाय, उच, भेड, बकरी और सूर देखे हैं आयाईसी वर्ल्ड क्रिकेट अभी उस दौर में हैं जहां क्रिकेट प्रेमियो की नजरे आईपियल के साथ-साथ विश्व कप पर भी लगी हुई है इंगलाइन में होने वाले वंडे विश्व कप में अब महस पचास दिन बाकिये न्यूजिलाइन ने विश्व कप के लिए अपनी टीम घोशित कर दिया और भारत सूमवार को अपनी टीम का एलान करेगा चिन्नई सूपर किंग्स के मध्यम गती के गेंदवाज दीपक चहर इंडियम प्रीमियल लीग के इतियास में एक पारी में सबसे ज्यादा डॉट गेंड डालने वाले गेंदवाज बन गए है चहर ने कोलकता नाइट राइडर्स के खिलाफ चार ओवरों में 20 रंदे का तीन विकेट चटका का शांदा प्रदर्शन किया और इसमें 20 डॉट गेंद फेगी राजिस्थान रॉयल्स को गुरुवा को आईपेल 2019 में चिन्नई सुपर किंग्स की मजबूत चुनौती का सामना करना है चिन्नई का राजिस्थान के खिलाफ रिकॉर्ड बहतर रहा है इसके चलते अजिन के रहने की मेजबान टीम को जीत के लिए चमतकारिक प्रदर्शन करना होगा फिलाल इस बुलिटर में इतना ही आब बने रही है ये मस्चिवी के साथ नमस्कार झाल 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 झाल